नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News, मैं हूं आपके साथ सत्यम गौर। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की कुछ अहम खबरों के साथ। बिजनौर के थाना नगीना के हसन अलीपुर भोगन में आपको बता दें कि ट्रैक्टर ट्रॉली ने दो छात्रों को जोरदार टक्कर मार दी है। हादसे में दोनों छात्र गंभीर रूप से घायल हो गए हैं, जिनको स्थानीय लोगों ने पास के अस्पताल में भर्ती करा दिया है। वहीं आपको बता दें कि गुस्साए लोगों ने रोड पर जाम लगा दिया है, जिससे काफ़ी देर तक वहां पर जाम लगा रहा और लोग इस दौरान वहां पर ट्रैफिक में फंसे रहे हैं। वहीं आपको बता दें कि सूचना पर वहां पर Police पहुंची है और Police ने लोगों को समझा बुझाकर जाम हटवाया है। तो आपको बता दें कि ट्रैक्टर ट्रॉली ने दो छात्रों को रौंद दिया, जिसके बाद आपको बता दें कि वो गंभीर रूप से दोनों छात्र घायल हो गए। वहीं स्थानीय लोगों ने दोनों छात्रों को पास के अस्पताल में भर्ती करा दिया है। और बात करेंगे लखीमपुर खीरी की। आपको बता दें कि लखीमपुर खीरी से तेज रफ्तार का कहर सामने निकल कर आया है, जहां तेज रफ्तार पिकअप ने बाइक सवार सिपाही को टक्कर मार दी है। टक्कर इतनी जोर थी कि आपको बता दें कि एक सिपाही उछलकर नहर में गिर गया तो दूसरा सिपाही गंभीर रूप से घायल हो गया। वहीं आपको बता दें घायल सिपाही को कौशल अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है, जहां उसका इलाज चल रहा है। वहीं आपको बता दें कि नहर में गिरा दूसरा सिपाही आपको बता दें कि उमा शंकर लापता बताया जा रहा है। घटना को अंजाम देकर पिकअप चालक वहां से फरार हो गया। सूचना मिलते ही एसपी घटना स्थल पर पहुंचे हैं और आगे की कार्रवाई में जुट गए हैं। तो आपको बता दें कि यहां पर पिकअप ने दो सिपाहियों को जोरदार टक्कर मार दी और टक्कर लगने से दोनों सिपाही, जिसमें एक सिपाही उछलकर नहर में गिर गया था, टक्कर लगने से वहीं दूसरा सिपाही गंभीर रूप से घायल हो गया था, जिसे पास के अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है। वहीं उमाशंकर नाम का सिपाही लापता बताया जा रहा है, जिसकी तलाश Police कर रही है। और आपको बता दें कि ये हादसा जो हुआ है वो एक पिकअप गाड़ी ने बाइक सवार दो सिपाहियों को टक्कर मार दी है, जिसमें आपको बता दें कि एक सिपाही तो नहर में गिर गया टक्कर लगने से, वहीं दूसरा सिपाही गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसे पास के अस्पताल में भर्ती कराया गया है। सूचना पर पहुंची Police अब इस पूरे मामले की जांच पड़ताल कर रही है। वहीं पिकअप चालक घटनास्थल से फरार हो गया है, जिसकी Police तलाश कर रही है। तो आपको बता दें कि यह हादसा हुआ है, जिसके बाद सिपाही एक गंभीर रूप से घायल है, वहीं दूसरे की तलाश की जा रही है जो नहर में टक्कर लगने से गिर गया था। उमाशंकर नाम का सिपाही, जिसकी Police और गोताखोर की टीम वहां पर उसकी तलाश कर रही है और साथ ही आरोपी पिकअप चालक की भी Police तलाश कर रही है, जो टक्कर मारकर वहां से फरार हो गया था।
और खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता धीरज तिवारी जुड़ गए हैं। धीरज, जिस तरीके से पिकअप चालक ने टक्कर मार दी है सिपाही की, तो अभी तक क्या अपडेट है?
जी, बताना चाहेंगे पूरा मामला जनपद लखीमपुर खीरी के Police चौकी शारदा नगर क्षेत्र का है, जहां पर दोनों सिपाही गश्त से लौट रहे थे।
जी। जी।
पीछे से तेज रफ्तार पिकअप ने टक्कर मारी। टक्कर इतनी जबरदस्त थी कि एक सिपाही तो जख्मी हो गया, पुल के ऊपर ही गिरा।
जी। जी।
दूसरा सिपाही नहर में जा गिरा है, जिसकी तलाश जारी है गोताखोरों के द्वारा।
जी। और वहीं जो दूसरा सिपाही घायल हुआ था उसकी क्या कुछ हालत बताई जा रही है अभी तक?
जी, वो जिला अस्पताल में उसका इलाज चल रहा है। कौशल सिपाही है वो जो घायल है, उसका इलाज चल रहा है जिला अस्पताल में।
जी जी। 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 धीरज, इस पूरे मामले में जो पिकअप चालक है वो बताया जा रहा फरार बताया जा रहा है, उसको लेकर क्या कुछ अपडेट है?
चालक मौके से फरार है।
जी।
घटनास्थल पर रात में ही एसपी पहुंचे थे।
जी, तो Police उसको ढूंढने के लिए क्या कुछ अभियान चलाया है?
एक Police अधीक्षक ने एक टीम गठित की है जो पिकअप चा, चालक को बराबर खोजने का प्रयास किया जा रहा है सर।
और जो ये हादसा हुआ है इसकी वजह क्या मानी जा रही है, किस वजह से ये हादसा हुआ है?
ये तेज रफ्तार के कारण ही घटना हुई है, क्योंकि ये Police दोनों सिपाही रात गश्त से वापस लौट रहे थे चौकी की तरफ, तभी पीछे से तेज रफ्तार पिकअप ने टक्कर मारी है।
अच्छा, जी।
टक्कर इतनी जबरदस्त होने के कारण एक सिपाही जो चला रहा था बाइक वो तो नहर में जा गिरा, दूसरा घायल है।
जी। चलो, तमाम जानकारी देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया धीरज आपका। तो आपको बता दें कि अभी एक सिपाही घायल है, वहीं दूसरे की तलाश में Police और गोताखोर की टीम जुटी है। दूसरे सिपाही उमाशंकर।